नमस्कार, साक्षी न्यूज नेटवर्क और आप सभी का स्वागत है। पैगंबर मोहम्मद के खिलाफ विवादित टिप्पणी करने पर बीजेपी की राष्ट्रीय प्रवक्ता Nupur Sharma और Delhi BJP के Media विभाग के प्रमुख Naveen Kumar Jindal के खिलाफ जो कार्रवाई की गई है वह नाकाफी है। जिस व्यक्ति की विवादित टिप्पणी से सांप्रदायिक सद्भावना बिगड़े, जिस व्यक्ति की टिप्पणी से देश की छवि पर विपरीत असर पड़े, उसे सिर्फ दल से ही निलंबित कर देना काफी नहीं है। वैसे भी बात सिर्फ एक Nupur शर्मा की नहीं रह गई है, बल्कि आजकल टीवी समाचार चैनलों पर होने वाली बहसों के दौरान वक्तागण जिस तरह एक दूसरे पर चीखते चिल्लाते हैं, भड़काऊ और अमर्यादित टिप्पणियां करते हैं, एक दूसरे के धर्म को निशाना बनाते हैं, उससे सामाजिक ताने बाने पर असर पड़ रहा है। सरकार ने हालांकि कई बार Media के लिए कंटेंट संबंधी गाइडलाइंस जारी की हैं, लेकिन अब समय है कि इस तरह की बहसों के लिए भी दिशा निर्देश जारी किए जाएं। यही नहीं, देश के मुख्य मुद्दों से ध्यान हटाकर जिस तरह टीवी समाचार चैनल सिर्फ धार्मिक विषयों को ही कवरेज प्रदान करते रहते हैं, उससे भी बचे जाने की जरूरत है। Nupur Sharma वैसे तो टीवी समाचार चैनलों पर भाजपा का पक्ष रखती थी, लेकिन देखा जाए तो उन्होंने ही भाजपा को सर्वाधिक नुकसान भी पहुंचाया है। उनकी एक टिप्पणी ने मोदी सरकार के किए कराए पर पानी फेरने का काम किया है। उल्लेखनीय है कि पिछले आठ सालों में मोदी सरकार के विशेष प्रयासों से इस्लामिक देशों के साथ भारत के संबंधों में बड़ा सुधार आया। इस्लामिक देश अब पहले की तरह विश्व मंचों पर पाकिस्तान के भारत विरोधी एजेंडे को आगे नहीं बढ़ाते, बल्कि भारत के साथ खड़े दिखते हैं। यही नहीं, भाजपा पर भले सांप्रदायिक दल होने का ठप्पा कुछ लोग लगाते रहें, लेकिन मोदी के नेतृत्व वाली भारत सरकार ने अल्पसंख्यकों के वास्तविक कल्याण के लिए इन आठ सालों में कई कदम उठाए और योजनाओं का लाभ उन तक पहुंचाते हुए उनके जीवन में बदलाव का मार्ग प्रशस्त किया। यही नहीं, मोदी सरकार की वजह से ही मुस्लिम महिलाओं को तीन तलाक के अभिशाप से आज़ादी मिली। देखा जाए तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने कार्यकाल के पहले दिन से सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास के सिद्धांत को लेकर आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन Nupur Sharma और उनके जैसे कुछ अन्य बड़बोले नेता पहले माहौल बिगाड़ते हैं, फिर कार्रवाई के डर से बयान वापस लेते हुए माफी मांग लेते हैं। हमें ध्यान रखना चाहिए कि राम मंदिर का मुद्दा भले भाजपा का चुनावी वादा था, लेकिन 2019 के लोकसभा चुनाव से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्पष्ट कर दिया था कि अयोध्या विवाद पर अदालत का जो फैसला आएगा हम उसका पालन करेंगे। अभी ज्ञानवापी विवाद पर भी विभिन्न पक्षों के तमाम प्रवक्तागण टीवी समाचार चैनलों की बहसों के दौरान माहौल को गरमा रहे थे, लेकिन जब से आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत ने कहा है कि अदालत पर विश्वास रखना चाहिए, तब से थोड़ी शांति देखने को मिल रही है।
जो लोग उकसावे की राजनीति करते हैं उन्हें हाल ही में संघ प्रमुख की ओर से दिए गए संबोधन को अवश्य सुनना चाहिए। अपने संबोधन के दौरान हिंदू मुस्लिम एकता को बढ़ावा देते हुए आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत ने कहा है कि किसी भी समुदाय को अतिवाद का सहारा नहीं लेना चाहिए और एक दूसरे की भावनाओं का सम्मान करना चाहिए। यही नहीं, मोहन भागवत ने यह भी कहा है कि हर मस्जिद में शिवलिंग नहीं तलाशें।
अपनी संविधान सम्मत न्याय व्यवस्था को पवित्र, सर्वश्रेष्ठ मानकर उसके निर्णय हमको पालन करने चाहिए। उनके निर्णयों पर प्रश्न चिन्ह नहीं लगाना चाहिए। ठीक है, प्रतीकात्मक कुछ हमारी विशेष श्रद्धा थी ऐसे स्थानों के बारे में हमने कहा, लेकिन रोज एक मामला निकालना नया ये भी नहीं करना चाहिए। हमको झगड़ा क्यों बढ़ाना है? ज्ञानवापी के बारे में हमारी कुछ श्रद्धाएं हैं, परंपरा से चलती आई, हम कर रहे हैं, ठीक है, परंतु हर मस्जिद में शिवलिंग क्यों देखना? अरे भाई वो भी एक पूजा है, ठीक है, बाहर से आई है, लेकिन जिन्होंने अपनाई है वो मुसलमान, वो बाहर से संबंध नहीं रखते, ये उनको भी समझना चाहिए। यद्यपि पूजा उनकी उधर की है, उसमें वो रहना चाहते तो अच्छी बात है, हमारे यहाँ किसी पूजा का विरोध नहीं, सबकी मान्यता और सबके प्रति पवित्रता की भावना है, परंतु पूजा वहां की होने के बाद भी वंशज वो हमारे प्राचीन सनातन काल से चलते आए ऋषि मुनि राजा क्षत्रियों के पूर्वज है, वंशज है, समान पूर्वजों के वंशज हम हैं।
हाल ही में जिस तरह कुछ धर्म संसदों के आयोजनों के दौरान भी दूसरे धर्म को लेकर जो अमर्यादित टिप्पणियां की गई थी, उससे दो समुदायों के बीच तनाव की स्थिति बन गई थी, लेकिन सरकार और अदालतों ने उन मुद्दों को बड़े अच्छे ढंग से हल किया। सभी को समझना चाहिए कि बहस के दौरान विचारों और नीतियों को लेकर चर्चा हो सकती है, लेकिन निजी जीवन पर कटाक्ष या किसी के धर्म का मजाक उड़ाने से बचना चाहिए। Nupur शर्मा तो अधिवक्ता भी हैं, ऐसे में उन्हें विशेष सावधानी बरतनी चाहिए थी। वह चूंकि कानून की जानकार हैं, इसलिए उन्हें पता होना चाहिए कि उनकी किस टिप्पणी से किस कानून का उल्लंघन हो सकता है। उनकी एक टिप्पणी से कानपुर में बवाल हो जाए, दूसरे प्रदेशों में विरोध प्रदर्शन होने लगे, खुद उन्हें जान से मारने की धमकी मिलने लगे और भारत के वरिष्ठ नेताओं के विदेशी दौरों के समय वहां की सरकारें उनसे भाजपा नेता के बयान पर आपत्ति जताने लगे, तो सोचिए देश की छवि पर क्या असर पड़ा होगा। हम आपको बता दें कि उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू फिलहाल कतर की यात्रा पर हैं। जरा सोचिए, जब उन्होंने इस माहौल के बीच कतर के प्रधानमंत्री व गृह मंत्री शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज अल सानी से मुलाकात की होगी तो उन्हें कैसा महसूस हो रहा होगा।
जब कतर के उप अमीर अब्दुल्ला बिन हमद बिन खलीफा अल थानी की ओर से उपराष्ट्रपति के सम्मान में दिया जाने वाला रात्रि भोज रद्द कर दिया गया, तब कैसी असहज स्थिति उत्पन्न हुई होगी। यही नहीं, उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू को भी दोहा में अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस रद्द करनी पड़ी थी। इसके अलावा एक और भारत सरकार भारतीय उत्पादों को ग्लोबल बनाने के लिए कड़ी मेहनत कर रही है, लेकिन Nupur Sharma की विवादित टिप्पणी के चलते अरब देशों में ट्विटर पर भारतीय उत्पादों के बहिष्कार के लिए एक अभियान चला दिया गया। हम आपको बता दें कि कतर, ईरान और कुवैत के बाद अब सऊदी अरब ने भी पैगंबर मोहम्मद के खिलाफ विवादित टिप्पणियों की आलोचना करते हुए सभी से आस्थाओं और धर्मों का सम्मान किए जाने का आह्वान किया है। सऊदी अरब के विदेश मंत्रालय ने एक बयान जारी करके भाजपा प्रवक्ता की टिप्पणियों की निंदा की और कहा कि इनसे पैगंबर मोहम्मद का अपमान हुआ है। यही नहीं, पाकिस्तान को भी भारत के खिलाफ जहर उगलने का मौका मिल गया। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री shehbaz sharif ने ट्वीट किया, मैं अपने प्यारे पैगंबर के बारे में भारत के भाजपा नेता की आहत करने वाली टिप्पणियों की कड़े शब्दों में निंदा करता हूं। पाकिस्तानी प्रधानमंत्री ने यह आरोप भी लगाया कि मोदी के नेतृत्व में भारत धार्मिक स्वतंत्रता को कुचल रहा है और मुसलमानों को प्रताड़ित कर रहा है। उन्होंने कहा कि दुनिया को इस पर ध्यान देना चाहिए और भारत को कड़ी फटकार लगानी चाहिए। shehbaz sharif ने कहा कि पैगंबर के लिए हमारा प्यार सर्वोच्च है। इससे पहले कतर, ईरान और कुवैत ने पैगंबर मोहम्मद के बारे में भाजपा नेता की विवादित टिप्पणियों को लेकर भारतीय राजदूतों को तलब किया था। खाड़ी क्षेत्र के महत्वपूर्ण देशों की ओर से जताई गई कड़ी आपत्ति के बाद कतर और कुवैत स्थित भारतीय दूतावास को प्रेस विज्ञप्ति जारी करके कहना पड़ा कि विवादित टिप्पणी किसी भी तरह से भारत सरकार के विचारों को नहीं दर्शाती, ये संकीर्ण सोच वाले तत्वों के विचार हैं। यहाँ खास बात यह है कि सरकार की ओर से एक तरह भाजपा नेता को संकीर्ण सोच वाले तत्व बताया गया है। यकीनन यह स्थिति भाजपा के लिए शर्मसार कर देने वाला विषय है। इसलिए भाजपा को भी बयान जारी करके कहना पड़ा कि वह सभी धर्मों का सम्मान करती है और उसे किसी भी धर्म के पूजनीय लोगों का अपमान स्वीकार्य नहीं है। बहरहाल, जहां तक नुपुर और नवीन के पक्ष की बात है तो इन दोनों का कहना है कि किसी की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने का कोई इरादा नहीं था। उम्मीद की जानी चाहिए कि अब विभिन्न पार्टियों के प्रवक्ता संयम के साथ अपना पक्ष रखेंगे। भारत के मुस्लिमों की तारीफ यहाँ पर की जानी चाहिए कि वह किसी उकसावे वाली साजिश का हिस्सा नहीं बनते और कानून में विश्वास रखते हैं। Nupur Sharma मामले में भी अधिकांशतः सभी ने संयम का ही परिचय दिया है। प्रमुख मुस्लिम संगठन जमीयत उलेमा हिंद ने भाजपा की ओर से अपने नेताओं के खिलाफ की गई कार्रवाई को आवश्यक और सामयिक बताया है। कांग्रेस ने जरूर इस मुद्दे पर राजनीतिक बयानबाजी की है, लेकिन अन्य दलों ने भी संयम का परिचय देकर अच्छा कदम उठाया है। सबको यह ध्यान रखना चाहिए कि भारत में सांप्रदायिक सद्भाव का माहौल बना रहे, यह हम सिर्फ सरकार की ही जिम्मेदारी नहीं मान सकते, यह हम सबकी भी जिम्मेदारी है। इसलिए ऐसा आचरण करने से बचना चाहिए जिससे किसी की धार्मिक भावनाएं आहत होती हों।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।